यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है दोस्ती तो हसीन है ही और जब मुहब्बत हो जाए तो दिल को शोर मचाने से भला कौन रोकेगा दिल क्यों ये मेरा शोर करे दिल के अंदर कैद इश्क के शोर गुल को आवाज देता वो वही जो दौरे इश्क में नाराजगी को कंधा देता अपने तरानों से 90's के आखिरी दिनों में कॉलिज की यारियों से इश्क की दहलीज पर पहुँचे दिवाने जब अपनी महबूबा की किसी आदा से थोड़े से भी खफा होते तो गमे दिल को सहारा देने एक तराना आता क्या दिन थे ना वो हमारी आपकी नजाने कितनों के प्यार के कहानियों का दौर गम गलत करने में जो तुम्हारी भूमी का रही उसको भला कैसे भूला सकता है कोई केके मेरे यार मेरी पहली मुहबबत के दिनों के साथ ही हर तरफ चर्चे हैं कि तुम हमें छोड़ गए पर यहां न्यूजरूम से लेकर यादों की रील तक पर तुम्हारी आवाज के नोट्स कभी लो तो कभी हाई हुए जा रहे हैं दोस्तों मैं मनीश मासूम दास्तान लेकर आया हूँ अपने ही एक दोस्त क्रश्न कुमार कुन्नाथ की केके का जन दिल्ली में ही हुआ था जानता हूँ हम में से बिरले ही कोई उनसे मिला हो पर बिन मिले ही वो हमारे दोस्त हैं क्योंकि प्रेम कहानिया तो हम लिखते थे पर स्याही तो वही था उसके नगमों के कुछ हिस्से अपनी महबूबा या महबूब को सुनाया करते और खुद किसी परी कथा के नायक जैसा होने को महसूस करते दिल्ली मूंबई देहरादून बैंगलुरू उन दिनों कॉलेज के एन्वल फेस्टिवल या फेर्वल पार्टीज में स्टेज के नीचे से बस एक ही गाने की डिमांड होती दोस्ती के बंधन को मजबूत करने वाले धागे केके को लेकर मंगलवार 31 माई 2022 की रात को कोलकाता से एक बुरी खबर आई दिल धक सा रह गया और बीते लम्हें तेरने लगे दर्द का समंदर उफन रहा था पर वो तुम्हारी आवाज है ना उसे कौन मिठाएगा क्योंकि उन दिनों जब गुलजार किसी साथिया को फरवरी की नीमी नीमी धूप में नहलाते थे तो वहीं तुम्हारी भी आवाज आती तुम्हारी यश्का पता का लहराता रहेगा लेजेंड क्योंकि केके कहीं जाते नहीं वो यहीं रहते हैं हम छोटे-छोटे प्यार करने वालों के बीच गुन-गुनाते हुए और जो कहीं जुदाई हुई तो कंधा देते दोस्त की तरह अब लोग कहने लगे हैं कि तुम ईश्वर के पास हो तो चलो हम दीवानों की एक फर्माईश सुन लो तुम उस ईश्वर को भी ये सुना देना स्क्रेप्ट को लिखा और आवाज दी है मनीश मासूम ने साउंड डिजाइन किया है आर्जन पांडिय ने